नमस्कार, कच्चा चिट्ठा देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। लोकसभा चुनाव की तारीखें जैसे जैसे नजदीक आ रही हैं वैसे वैसे कांग्रेस के लिए मुश्किलें बढ़ रही हैं और विपक्षी गठबंधन बिल्कुल टूट की कगार पर पहुंच चुका है, क्योंकि विपक्षी पार्टियों ने केजरीवाल की गिरफ्तारी पर जिस तरह से रिएक्ट किया है उसे साफ पता चलता है कि विपक्षी पार्टियों के मंच पर सिर्फ फोटो सेशन होता था और जब एक साथ आने का नंबर आया तो सब अपने में ही लगे हुए हैं। लेकिन ऐसे में जिस तरह से लोकसभा चुनाव के लिए वक्त कम हो रहा है वैसे वैसे कांग्रेस बुरी तरह से फंसती नजर आ रही है और लगातार कांग्रेस के नेता पार्टी को छोड़ते ही जा रहे हैं। तो क्या कुछ है पूरा मामला और किसने अब दिया है कांग्रेस को तगड़ा झटका, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलते हैं। चुनाव से पहले कांग्रेस बर्बाद, लगातार नेता छोड़ रहे साथ, सैकड़ों नेताओं ने थामा बीजेपी का हाथ, नेताओं को नहीं संभाल पा रहे राहुल गांधी। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस बुरी तरह से बर्बादी की कगार पर है और कोई भी दिन ऐसा नहीं है जिस दिन कांग्रेस के लिए बुरी खबर ना आ रही हो। एक बार फिर से कांग्रेस को एक जगह नहीं बल्कि कई जगहों पर से एक साथ जबरदस्त झटका लगा है। दरअसल भारतीय युवा सेना के पूर्व प्रमुख air chief marshal retired Rakesh Kumar Singh Bhadauria 24 मार्च को बीजेपी में शामिल हो गए। पार्टी महासचिव विनोद तावड़े और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर की मौजूदगी में उन्होंने दिल्ली में मौजूदा भाजपा मुख्यालय में पार्टी की सदस्यता ली। माना जा रहा है कि बीजेपी उन्हें मेरठ या गाजियाबाद से लोकसभा चुनाव 2024 में उतार सकती है। भाजपा में शामिल होने के बाद उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी अध्यक्ष जयप्रकाश नड्डा को धन्यवाद दिया। सितंबर 2021 में सेवा से रिटायर होने वाले राकेश सिंह भदौरिया ने कहा कि मुझे भाजपा में शामिल होने और राष्ट्र निर्माण में योगदान देने का मौका देने के लिए मैं पीएम मोदी, भाजपा प्रमुख जेपी नड्डा और अन्य नेताओं को धन्यवाद देता हूं। भारत को राफेल जेट दिलाने में राकेश सिंह भदौरिया की महत्वपूर्ण भूमिका थी। भारत की ओर से जो टीम फ्रांस में 36 राफेल जेट खरीदने के लिए बातचीत कर रही थी, उस टीम का नेतृत्व पूर्व वायुसेना प्रमुख भदौरिया ही कर रहे थे। इसके अलावा भी उन्होंने कई सैन्य सुधारों में अपना योगदान दिया है। रक्षा सेवाओं में उनके पास लगभग चार दशक का अनुभव है। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बीच पूर्व वायुसेना प्रमुख के भाजपा में शामिल होने को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी बीजेपी उन्हें पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मेरठ या गाजियाबाद से उन्हें लोकसभा चुनाव का उम्मीदवार बना सकती है। हालांकि इसको लेकर पार्टी की ओर से बयान जारी नहीं किया गया है। बता दें कि भाजपा लोकसभा उम्मीदवारों की अपनी अगली सूची कभी भी जारी कर सकती है। पार्टी की तीसरी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक 23 मार्च 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जैसे शीर्ष नेताओं की मौजूदगी में हुई। इस बैठक में राज्यों के संभावित उम्मीदवारों की सूची पर चर्चा की गई। इस बैठक में ओडिशा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और राजस्थान के उम्मीदवारों के नामों पर गहन मंथन हुआ। लोकसभा की 543 सीटों के लिए 19 अप्रैल से 1 जून के बीच सात चरणों में चुनाव होना है। वहीं मतगणना 4 जून को होगी। राकेश सिंह भदौरिया मूल रूप से आगरा जिले की बाह तहसील के रहने वाले हैं। वो पुणे में मौजूद राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के छात्र रह चुके हैं। उन्होंने 4250 घंटे से ज्यादा की उड़ान भरी है और उनके पास 26 विभिन्न प्रकार के लड़ाकू विमानों का अनुभव है। वो मार्च 2017 से अगस्त 2018 तक दक्षिणी वायु कमांड के कमांडिंग इन चीफ थे। मई 2019 से सितंबर 2021 तक वो वायुसेना प्रमुख रहे। सेवाकाल के दौरान उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। राकेश कुमार सिंह भदौरिया को अति विशिष्ट सेवा पदक, वायुसेना पदक और परम विशिष्ट सेवा पदक सहित कई पदकों से सम्मानित किया जा चुका है। उन्हें जनवरी 2019 में भारत के राष्ट्रपति का मानद एडे दे कैंपेन नियुक्त किया गया था। इतना ही नहीं, कांग्रेस को झटके पर झटके लग रहे हैं क्योंकि पूर्व लोकसभा अध्यक्ष और कांग्रेस नेता मीरा कुमार लोकसभा चुनाव नहीं लड़ रही है। ये बात उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर कही। जगजीवन राम की बेटी और 5 बार की सांसद ने फेसबुक पर कहा कि वो पहले ही की तरह महिला सशक्तिकरण और सामाजिक कार्य करती रहेंगी। उन्होंने अपने फेसबुक अकाउंट पर पोस्ट किया कि 2024 के आम चुनाव में मैंने नहीं लड़ने का निर्णय लिया है। मैं अपने देश के लोगों, विशेषकर गरीब, वंचित वर्ग और महिलाओं की सेवा हमेशा करती रहूंगी। मीरा बिहार की सासाराम सीट से 5 बार सांसद रह चुकी हैं। जब केंद्र में यूपीए सत्ता में थी तब मीरा को 2019 में लोकसभा अध्यक्ष बनाया गया था। वो भारतीय राजनीति के इतिहास में पहली महिला स्पीकर है। गौरतलब है कि श्रीमती मीरा कुमार 2 बार बिहार के सासाराम संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर चुकी हैं। वो सासाराम से 2004 और 2009 के लोकसभा चुनाव में विजयी हुई थी। 2004 में वो केंद्रीय मंत्री और 2009 में देश की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष बनी थी। लेकिन 2014 और 2019 में वो सासाराम में भाजपा उम्मीदवार छेदी पासवान से हार गई। उनके पिता जगजीवन राम उन्नीस सौ बावन के प्रथम चुनाव से 1986 तक सासाराम लोकसभा से लगातार 8 बार सांसद रहे थे।
चुनावी पंडितों के मुताबिक माना जा रहा है कि मीरा इंडिया के अंदर सीट शेयरिंग फॉर्मूले से खुश नहीं थी, इसीलिए माना जा रहा है कि उन्होंने खुद को चुनाव लड़ने से अलग कर लिया है। मीरा एक्स ने कहा कि भले ही वो चुनाव नहीं लड़ेंगी, लेकिन वो पहले की तरह देश के लोगों, खासकर गरीबों, वंचितों और महिलाओं की सेवा करती रहेंगी। हालांकि अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि मीरा चुनाव लड़ाई से क्यों हट गई है। वहीं दूसरी तरफ अभी हाल ही में कांग्रेस को और भी झटके लगे हैं, जिसमें 400 नेताओं ने बीजेपी का दामन थामकर कांग्रेस को 440 वोल्ट का झटका दिया। इतना ही नहीं, बिहार में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर महागठबंधन में अब तक आधिकारिक रूप से सीट समझौते की घोषणा नहीं हुई है, लेकिन इस बीच आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और लेफ्ट पार्टियां लगातार अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर रही है और उन्हें सिंबल भी देती जा रही है। बिहार कांग्रेस नेतृत्व ने इस पर चुप्पी साध रखी है। दरअसल चर्चा औरंगाबाद और बेगूसराय लोकसभा सीट को लेकर हो रही है, जहां कांग्रेस अपने प्रत्याशी उतारना चाहती थी और सीट बंटवारे में इन दोनों सीटों पर उसकी दावेदारी थी, लेकिन सीटों का बंटवारा अब तक नहीं हो पाने की वजह से इन दिनों सीटों पर आरजेडी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने अपने अपने उम्मीदवार खड़े कर दिए हैं। लालू प्रसाद ने औरंगाबाद से अभय कुशवाहा को पार्टी का उम्मीदवार बनाकर सिंबल दे दिया है, तो दूसरी तरफ बेगूसराय में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने अवधेश राय को अपना उम्मीदवार बनाने की घोषणा कर दी है। सूत्रों की माने तो कांग्रेस पार्टी औरंगाबाद से पूर्व सांसद निखिल कुमार को उम्मीदवार बनाना चाह रही थी, लेकिन उससे पहले ही लालू ने कांग्रेस के साथ बड़ा खेल करके अभय कुशवाहा को पार्टी का सिंबल दे दिया। वहीं बेगूसराय में अवधेश राय की उम्मीदवारी की घोषणा के बाद कांग्रेस को एक और झटका लगा है। 2019 के लोकसभा चुनाव में कन्हैया कुमार बेगूसराय से भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार थे, लेकिन अब वो कांग्रेस में है, इसीलिए कांग्रेस उन्हें बेगूसराय से चुनाव में उतारने की तैयारी कर रही थी। उससे पहले ही लेफ्ट पार्टी ने झटका दे दिया है। अब ऐसे में बिहार महागठबंधन में कांग्रेस की लगातार हो रही अनदेखी से सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या कांग्रेस को 40 में से अब 8 या 9 सीट भी लड़ने को मिल पाएगा, क्योंकि जिस तरीके से आरजेडी और लेफ्ट अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर रहे हैं उससे कांग्रेस सकते में आ गई है। वहीं दूसरी तरफ झारखंड में सिंहभूम संसदीय सीट पर चौथे चरण में 13 मई को चुनाव होगा। भाजपा इस सीट पर गीता कोड़ा को अपना प्रत्याशी बनाने की घोषणा कर चुकी है। वहीं इंडिया गठबंधन ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। हाँ, इतना जरूर तय कर दिया है कि सिंहभूम सीट से इस बार कांग्रेस की जगह झामुमो चुनाव लड़ेगी। हालांकि सीटों के बंटवारे को भी अभी तक आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। उम्मीद जताई जा रही है कि होली के आसपास झामुमो प्रत्याशियों की सूची जारी कर देगा। झामुमो से जुड़े सूत्रों की माने तो चक्रधरपुर के विधायक सुखराम उरांव और खरसावां के विधायक दशरथ गगराई में से ही किसी एक पर पार्टी दाव लगाएगी।
क्योंकि सिंहभूम में आदिवासी हो जनजाति चुनाव में बड़ा फैक्टर रहता है, इसीलिए दशरथ गगराई ही ज्यादा भरोसेमंद प्रत्याशी नजर आ रहे हैं। भाजपा की प्रत्याशी गीता कोड़ा भी हो जनजाति से आती हैं। अगर सिंहभूम का जनजाति समीकरण देखें तो हो जनजाति का इस सीट पर काफी प्रभाव रहा है। यहाँ से अधिकतर सांसद हो जनजाति से ही बने हैं। सिंहभूम के राजनीतिक इतिहास पर नजर डालें तो कृष्णा मार्डी को छोड़कर अभी तक सारे हो प्रत्याशी ही यहाँ से सांसद बने हैं। कृष्णा संथाल समुदाय से आते हैं। ऐसे में झामुमो टिकट को लेकर कोई उलटफेर करने के मूड में नहीं है और दशरथ गगराई को ही चुनाव मैदान में उतारने की तैयारी है। इधर कांग्रेस ने भी अभी तक सिंहभूम सीट पर अपने उम्मीदवार नहीं छोड़े हैं। कांग्रेस से डॉक्टर प्रदीप बलमुचू सिंहभूम सीट से चुनाव लड़ने की प्रबल इच्छा लेकर दिल्ली पहुंच गए हैं। फिलहाल सिंहभूम की जनता गीता कोड़ा के विरोध में खड़े होने वाले प्रत्याशी के इंतजार में है। जिस तरह से हालात हैं और अलग-अलग राज्यों में नेताओं की वजह से पूरे समीकरण बदलते हुए नजर आ रहे हैं, उससे तो साफ है कि कांग्रेस के लिए लोकसभा चुनाव नाको चने चबाने के बराबर होने वाला है। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएं। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।